तीन तरह का जल शिव को समर्पित होता है और वो तीनों तरह के जल का अलग अलग भावे मारत पहला जल साधा घर से पानी लेकर गए जल लेकर गए शंकर को चड़ाया वो हमने घर का अपना एड्रेस बता दिया भगवान शिव को जल चड़ा कर अपने आनंद के लिए शंकर से कुछ प्राप्त करने दूसरा जल जल के छलश में थोड़ा सा इत्र डाल कर शंकर को समर्पित करते हैं तो महाराज घर में अगर कोई व्यक्ति बहुत रोगी लागए बहुत रोगी लाँ शियो महा पुरान में इसकंद पुरान में नर्वदा पुरान में भविश पुरान में अगनी पुरान में नारत पुरान में बरहा पुरान में बामन पुरान में जितनी चीजे लिखी गई है एक एक प्रेक्टिकल करकर देखो तो शियो महा पुरान इसक कि उसमें कितना आराम लगा है ओशद ही दवाई काम करना प्रारम करी कि ना करी केवल इत्र समर्पि इत्र का जल तो पहला जल साधा दूसरा जल है इत्र का और महाराज तीसरा जल जो शिव महापुराण के अंतरगत कहा गया है बेल पत्तर का जल तीसरा जो जल है वो बेल पत्तर का जल बेल पत्तर का जल कैसा तो महाराज शिव महापुराण की कथा करती है कि जल के पात्र में एक बेल पत्तर अंदर डाल कर उस जल के पात्तर को ले जाकर शिव को समर्पित करना और थात अपनी मन की कामना बगवान शंकर से कह देना केवल आप अपने मन का बहाव बता दिया इतर का जो जल चढ़ाया गया वह केवल रोग मुक्ती के लिए चढ़ाया गया और तीसरा बेल पत्तर अगर उस जल में एक बेलपत्र भी पड़ी हुई है और वो बेलपत्र पढ़ा हुआ जल आप जिस भाव से चड़ा रहे हो जिस कामना से चड़ा रहे हो शंकत वो कामना आपकी पूर्न कर दे और लिंग्पुरान को अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें पाएंगे कि लिंग्पुरान के अंदर लिखा है कि आप संकर को अगर जल भी नहीं चड़ाएं आप संकर को भस्तर भी नहीं चड़ाएं आप संकर को फूल भी ना चड़ाएं आप बेलपत्र भी ना चड़ाएं अगर संकर को आपने कुछ भी ना चड़ाया तो केवल संकर के मंदिर में दो छण जाकर उस शिवलिन के सम्मुख में बेड जाओ कुछ मत बोलो केवल मोन होकर उसको निहार लो केवल मोन होकर निहार लो बहुत बहुत जो हनमान जी महराज को तीन तरह की माला समर्पित होती है एक आकड़े के पत्ते के दूसरी बेलपत्र के पत्ते के तीसरी पीपल के पत्ते के ये तीन तरह की माला जब हनमान जी महराज को समर्पित होती है जिस समय पर अगर व्यक्ति के जीवन में बहुत भारी रोग हो गया है बहुत ज़्यादा प्ष्ट हो गया है कैंसर जैसी भीमारी भी अगर उसको घेल ली है और किड़नी लिवर साब वेकार हो गया तो निवेदन है पीपल के पत्ते की माला बनवाव 108 पत्ते की और हन्मान चालीसा का हर पत्ते पर इस्मन करिए माराज आप हन्मान चालीसा पढ़ते जाओ माला में काट लगाते जाए और वो माला जो व्यक्ति कैंसर से पीडित है हाथ का इस पर शकराईए और शंकर को चड़ाईए केवल अश्टमी तिथी के दिन ये माला समर्पित होना चाहिए शुकल पक्ष की अश्टमी के लिए आप दो या तीन अश्टमी को करकर देखिए अपने आप दवाई लगना प्रारम होगी कैंसर जैसा रोग भी धीरे-धीरे समाप्तिक पर आएग पर करना शुकल पक्ष की अश्टमी कोई है महाराज कोई बच्चा एग्जाम में बेट रहा है स्रीय की पड़ाई कर रहा है कोई बहुत बड़े एग्जाम में बेट रहा है पास होई नहीं रहा बहुत हार गया बेलपत्री की माला चड़ाई पर बेलपत्र की जो माला है वो केवल प्रदोष पर चड़ती है श्री हनमान जी महाराज आप बेलपत्र की माला चड़ाओ 108 बेलपत्र आप श्री शिवाय नमस्तु भ्यम मंत्र का जाप करकर डाट लगाकर भगवान श्री हनमान जी महाराज के सामने पहुचकर माला को सीधी रखकर जो व्यक्ति एक्जाम में बेट रहा है नोकरी के लिए अन पड़ाई के लिए अगर कॉम्पेटिशन एक्जाम में भी बेट रहा है तो माला को हनमान जी महाराज और हनमान जी कौन से होना चाहिए पूर्व मुखी हनमान दक्षिन मुखी नहीं जीए पूर्व में जिन हनमान जी का मुख हो वो माला ऐसी समर्पित करकर हनमान चालीसा का पाठ करकर तीन बार इसमर्ण करकर माला श्री हनमान जी को पहना दीजिए ऐसा कोई एक्जाम नहीं जिसमें से आप निकल ना पाए ama arata par karna आपको पढ़ेगा प्रदोश का दिन होना चाहिए प्रदोश के दो और प्रयास जहाँ तक हो सके प्रदोश काल में अगर चड़ाएंगे तो ज़्यादा फल गई रही है प्रदोश काल तीसरी है आकड़े की माला आकड़े के पत्ते की जो माला होती है ये माला कारी की सिद्धी के लिए होती है इसमें एक एक आकड़े के पत्ते पर सीता राम लिखा जाता है मातर एक पत्ता ऐसा होता है जिस पत्ते पर सीता राम नहीं लिखा जाता है 108 पत्ते में से एक पत्ता बस उस पत्य को हली में रखकर उल्टा हाथ आपको रखना है और अपनी कामना करकर उस पत्य को बांदेना है यह जरुरी नहीं है कि 25 के उबाद बांदो, 50 के बांदो या 100 के बार बांदो, आपकी मरजी पड़े उस खाली पत्य को कहीं पर भी बन दीजिDon और उस माला को अपनी कामना करकर श्री हनमान जी महाराज को समर्पित कर दीजिए माराज इसके लिए कोई तिथी, कोई दिन, कोई वार, निश्चित नहीं है बस ये माला जब हनमान जी को चड़ जाए तब एक घीका और एक तेल कर दिया हनमान जी के सम्मुक में लंबी बाती का लगा देना माराज, एक घीका पर生, और आपनी कामना करकर आप आजाईए आपकी वो कामना, धाई महिना या तीम महिना इस से जादा नहीं जाएगा वो कामना बाबा उडी करेगा क्योंकि शिव और हनमान ये सब एक ही सुरूप है अब आप कहेंगे माराजी ये कौन सी पुराण से लिया है तो आप इसको लिंग पुराण के अंदर देख सकते हैं आप जीता प्रेज गुरत्पुर की लिंग पुराण लीजिए उसके अंतरगत आप इसका व्यक्ठान बढ है तो आप लीजिया है तो आ.